आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। आइए जानते हैं aaj ka panchang.
मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं मंगलवार यानी कि 12 सितंबर 2023 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। हमारा जो भारतीय ज्योतिष पंचांग होता है वो सूर्योदय, सूर्यास्त, चंद्रोदय और चंद्रास्त पर आधारित होता है। पंचांग एक संस्कृत का ही शब्द है जिसके शाब्दिक अर्थ होते हैं पांच अंगों से निर्मित, और वो पंचांग के पांच अंग होते हैं तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। इन्हीं पांचों चीजों से मिलकर हमारे पंचांग का निर्माण होता है। किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए हमें जरूरत होती है एक अच्छे मुहूर्त की, और एक अच्छे मुहूर्त का चयन हम एक अच्छे पंचांग को देखकर ही कर सकते हैं जिसमें इन सभी चीज़ों की जानकारी जो है बिल्कुल सटीकता से दी गई हो। तो इन्हीं सभी चीज़ों की संपूर्ण और सटीक जानकारी जो कि मंगलवार 12 सितंबर 2023 के लिए मैं आपके लेकर उपस्थित हूँ। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण पंचांग की जानकारी हो पाए। पंचांग का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें। मित्रों, आज का संपूर्ण पंचांग आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना उन लोगों को दे दें जिनका जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माता पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के इनके मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूँ। तो इन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए आते हैं मंगलवार 12 सितंबर 2023 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। आज है विक्रम संवत 2080, शक संवत 1945, कली संवत 5125, माह भाद्रपद माह, पक्ष कृष्ण पक्ष, ऋतु वर्षा ऋतु, आयन दक्षिणायन। तिथि आज की त्रयोदशी रहेगी रात्रि के दो बजकर इक्कीस मिनट तक। तदुपरांत चतुर्दशी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज अश्लेषा रहने वाला रात्रि के बारह बजकर अठारह मिनट तक, तदुपरांत मघा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। करण गर रहने वाला है दिन के एक बजकर इक्कीस मिनट तक, तदुपरांत वणिज करण आरंभ होगा जो कि रात्रि के दो बजकर इक्कीस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत विष्टिकरण यानी कि भद्रा आरंभ हो जाएगा। योग आज का शिव रहने वाला रात्रि के तीन बजकर तैंतीस मिनट तक, तदुपरांत सिद्ध योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल की बात करें, दिशाशूल उत्तर दिशा में है। उत्तर दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पर आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाद्य आज का गुड़ रहने वाला है। गुड़ का छोटा टुकड़ा भी खाकर यात्रा आरंभ करेंगे, किसी नए कार्य को करेंगे, उसमें आपको सफलता लगेगी। चंद्र राशि कर्क रहने वाली, कर्क राशि में चंद्रमा रात्रि के बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेंगे, तदुपरांत चंद्रमा का सिंह राशि में प्रवेश हो जाएगा। व्रत त्योहार में आज भौम प्रदोष व्रत है।
भौम प्रदोष व्रत मुख्यतः लोग ऋण से मुक्ति के लिए रखते हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग रात्रि के बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक आज रहने वाला है। सूर्य राशि सिंह राशि, सूर्य नक्षत्र पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र, सौरमा भाद्रपद माह रहने वाला है। आइए भी एक नजर आज के सूर्योदय और चंद्रोदय की स्थिति पर डालें। सूर्योदय सुबह के छह बजकर चार मिनट पर होगा। सूर्यास्त आज शाम के छह बजकर तीस मिनट पे, चंद्रोदय रात्रि के चार बजकर अठारह मिनट पर और चंद्रास्त शाम के पाँच बजकर उन्नीस मिनट पर होने वाला है। ये तो थी सूर्योदय और चंद्रोदय की बात। आइए भी एक नज़र आज के Shubh Choghadiya की स्थिति पर डालें। आज का शुभ समय दिन के तीन बजकर तेईस मिनट से लेकर शाम के चार बजकर सत्तावन मिनट तक। चार समय आज का सुबह के नौ बजकर दस मिनट से लेकर दिन के दस बजकर चौवालीस मिनट तक। लाभ समय दिन के दस बजकर चौवालीस मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर सत्रह मिनट तक रहने वाला है। अमृत समय दिन के बारह बजकर सत्रह मिनट से लेकर दिन के एक बजकर पचास मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की Shubh Choghadiya. आइए भी एक नजर आज के राहु काल और गुलिक काल की स्थिति पे डालते हैं। राहु काल एक अशुभ समय होता है, रहने वाले दिन के तीन बजकर तेईस मिनट से लेकर शाम के चार बजकर सत्तावन मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको असफलता हाथ लग सकती है। गुलिक काल दिन के बारह बजकर सत्रह मिनट से लेकर दिन के एक बजकर पचास मिनट तक रहने वाला है। इस समय में कोई भी नया कार्य आप आरंभ कर सकते हैं। एक चीज महत्वपूर्ण चीज छूट गई बीच में, राहु काल का जो आज समय है ठीक वही समय शुभ समय का भी है चौघड़िया के अंदर, तो इसमें किसी भी प्रकार के कंफ्यूजन में नहीं रहने की आवश्यकता है। राहु काल को ही हमें ज्यादा मान्यता देनी चाहिए और आज शुभ समय वाले कार्य नहीं किए जाएंगे। प्रदोष काल शाम के छह बजकर तीस मिनट से लेकर रात्रि के आठ बजकर उनचास मिनट तक रहने वाला है। निशित काल रात्रि के ग्यारह बजकर चौवन मिनट से लेकर रात्रि के बारह बजकर चालीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त, ये भी एक शुभ मुहूर्त होता है, रहने वाले दिन के ग्यारह बजकर बावन मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर बयालीस मिनट तक। इस समय में भी कोई भी छोटा मोटा कार्य है आपका तो आरंभ कर सकते हैं आप उसमें। विजय मुहूर्त दिन के दो बजकर इक्कीस मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर ग्यारह मिनट तक। गौधली मुहूर्त शाम के छह बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर शाम के छह बजकर बयालीस मिनट तक रहने वाला है। ब्रह्म मुहूर्त सुबह के चार बजकर बत्तीस मिनट से लेकर सुबह के छह बजकर चार मिनट तक रहने वाला है। तुम तो यहाँ पर मैंने आपको आज का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग बताया। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहिए धर्म-शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म-शिक्षा। जय माता दी।